कर्तुत्ववान सामर्थ्यवान राहु होता है बड़ा बलवान। राहु रहस्य भाग एक। नमस्कार, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज से हम ज्योतिष के अत्यंत महत्वपूर्ण ग्रह राहु पर एक छोटी सी श्रृंखला शुरू कर रहे हैं। राहु के संदर्भ में हमारे समाज में विभिन्न प्रकार की भ्रांतियां फैली हुई है। मूल रूप से राहु को अशुभ ग्रह माना जाता है, लेकिन इस राहु के कई रहस्य हैं। विशेष रूप से आज के आधुनिक काल में राहु की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण मानी जाती है, जिसे हम ज्योतिष प्रेमी एवं अध्ययनकर्ताओं तक पहुंचाने का प्रयास करने वाले हैं। संक्षेप में राहु को समझना चाहते हैं, राहु के रहस्य को समझना चाहते हैं तो आज के भाग को अंत तक देखना ना भूलें। साथ ही यह श्रृंखला आपको अच्छी लगे तो उसे शेयर अवश्य करें ताकि दूसरों तक भी वह पहुंच सके। ज्योतिष में राहु को भले ही छाया ग्रह माना गया है, लेकिन उसका प्रभाव बड़ा होता है। वास्तव में फलकथन के दृष्टि से वह अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। ज्योतिष के अध्ययनकर्ता बड़ा सखोल अध्ययन करते हैं, कई वर्षों तक लगातार अध्ययन करते रहते हैं, लेकिन जब फलकथन का समय आता है, कुंडली को नियम लगाकर देखने का समय आता है, तब वे बड़े विचलित और संभ्रमित हो जाते हैं। उसके कई कारण हैं। हमारे समाज में विभिन्न प्रकार की भ्रांतियां शीघ्र फैलती है। परिणाम स्वरूप जहाँ जहाँ राहु दिखेगा वहाँ वहाँ ज्योतिषी प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से नकारात्मक विचार करना शुरू कर देते हैं, जिस कारण वे उचित फलकथन तक पहुँच नहीं पाते। ऐसी कई कुंडलियाँ होती है कि जो राहु द्वारा विकसित होती है, क्योंकि राहु का कर्तृत्व अत्यंत बड़ा है। आपके सामने जब भी फलकथन के लिए कोई कुंडली आती है और उसमें राहु जहाँ विराजमान है, राहु की दृष्टि जिन ग्रहों पर है, उन्हें अब जब आप नकारात्मक के रूप में नकारते हैं तब आपका फलकथन गलत होता है। होता क्या है कि राहु के कारण कई चीज़ें होती है। वास्तव में कोई भी ग्रह सौ प्रतिशत शुभ या सौ प्रतिशत अशुभ नहीं होता। इस गलत फहमी को हमने सबसे पहले दूर करना चाहिए। गुरुदेव जैसा प्राकृतिक शुभ ग्रह भी कुछ चीज़ों में शुभ तो कुछ चीज़ों में अशुभ फल देता है। ऐसा हर ग्रह के संदर्भ में है। इस बात को सभी ने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए।
पराशर ग्रंथ का जब हम अध्ययन करते हैं तो उसमें पराशर ऋषि ने एक बात कही है कि ज्योतिष के अध्ययनकर्ताओं ने सबसे पहले ग्रहों को समझना चाहिए। ग्रहों की अपनी भाषा होती है, उनकी एक विशेष कार्यशैली, कार्य पद्धति होती है, उसे समझ लो तो हम ग्रहों को समझ सकते हैं और उसके द्वारा उचित फल कथन तक निश्चित रूप से पहुंच सकते हैं। आप विश्व के किसी भी सर्जन की कुंडली ले, वहीं पर हम नियम सिद्ध कर सकते हैं, क्योंकि आपने किसी सर्जन की कुंडली को देखा तो उसमें राहु प्रबल अवस्था में दिखाई देता है। राहु अत्यंत बलशाली दिखाई देता है। हमें कहीं ना कहीं एक आदत लग गई है, कुंडली में राहु प्रबल होने पर हम उस कुंडली को नकारात्मक मान लेते हैं। हमारे सामने जातक आता है, उसने एमबीबीएस तक की पढ़ाई की है, अगली दिशा पूछने के लिए वह हमारे पास आया है। वहाँ यदि राहु प्रबल अवस्था में हो तो हम उसे सरलता से बता सकते हैं कि आप सर्जन बने। वास्तव में यह सामर्थ्य कुंडली में होता है। किसी जातक को सीबीआई ऑफिसर बनना है तो उसकी कुंडली में राहु बलवान होना चाहिए। जिसे तबादला चाहिए उसकी गोचर कुंडली में राहु की दिशा उचित होनी चाहिए। जिसे प्रमोशन चाहिए उसकी मूल कुंडली में राहु बलवान होना चाहिए। इस प्रकार से राहु के कई शुभ गुण हैं और कई अशुभ गुण भी हैं, क्योंकि राहु को पूर्ण रूप से शुभ नहीं माना जाएगा। वास्तव में राहु छाया ग्रह है, साथ ही पाप ग्रह के रूप में उसकी विशेष पहचान है। राहु कुछ राशियों में अत्यंत शुभ फल प्रदान करता है और कुछ राशियों में अशुभ फल प्रदान करता है। कुंडली के स्थानों का प्रभाव भी होता है। राहु जिस स्थान में विराजमान हो उसके अनुसार फलों का स्वरूप स्पष्ट होता है। इस संदर्भ में हमारे ग्रंथों में विभिन्न संदर्भ बताए गए हैं। कई ग्रंथों में वृषभ राशि को राहु की उच्च राशि कहा गया है, तो कुछ ग्रंथों में मिथुन राशि को उच्च राशि कहा गया है। लेकिन एक चीज है कि जब हम कुंडली को देखते हैं, कुंडली को नियम लगाकर फल कथन करते हैं, तो ध्यान में आता है कि बुध, शुक्र और शनि इन तीन ग्रहों की राशियों के लिए राहु शुभदायी है। इन तीन ग्रहों की कुल छह राशियां हैं, उनमें से किसी के लिए अधिक शुभदायी है तो हम कह सकते हैं कि मिथुन राशि में राहु अत्यंत शुभदायी माना जाता है। वृषभ राशि के लिए भी वह शुभ है। उसके बाद कन्या राशि के लिए, उसके बाद कुंभ राशि के लिए और उसके बाद तुला राशि के लिए भी राहु शुभ फलदायी है।
कुल मिलाकर इन राशियों में राहु अत्यंत शुभदायी माना जाता है। राशियों के बाद स्थानों का विचार करना पड़ता है। उस अनुसार तीन, छः, दस और एकादश इन स्थानों में के राहु अत्यंत शुभ फल प्राप्त होते हैं। आपको जीवन में यदि पैसा मिलने वाला है तो वह कहाँ से मिलेगा, उसमें कितनी वृद्धि होगी, यह सब बताने वाला ग्रह राहु है। इन चार स्थानों में से किसी भी स्थान में यदि कुंभ राशि का राहु विराजमान हो, अर्थात ऐसी कुंडली आपके सामने आए, तो आप सौ प्रतिशत बता सकते हैं कि वह जातक अपने जीवन में बड़ी उन्नति करने वाला है, क्योंकि उसे राहु ग्रह भरपूर देने वाला है। यदि ऐसी कुंडली आपके पास आए तो सबसे पहले आपने राहु की महादशा को खोजना चाहिए, क्योंकि उस महादशा में ही जातक की उन्नति होते हुए दिखाई देगी। राहु जातक को उन्नति, पैसा, प्रतिष्ठा सब कुछ प्रदान करेगा। कई बार क्या होता है कि किसी जातक के लिए राहु की महादशा अत्यंत लाभकारी रहती है और उसके बाद आने वाले गुरु की महादशा अत्यंत अशुभ रहती है। अर्थात राहु की महादशा में जिस गति से वह ऊपर जाता है, उसी गति से वह गुरु की महादशा में नीचे आता है। जैसे मैंने शुरुआत में ही कहा कि कोई भी ग्रह पूर्ण रूप से शुभ या पूर्ण रूप से अशुभ नहीं होता। वास्तव में देखा जाए तो शुभ और अशुभ यह चीज़ें मानव निर्मित है, अर्थात मनुष्य ने अपनी सरलता के लिए यह शब्द बनाए हैं। हमें जो चाहिए वह यदि मिल जाए तो वह ग्रह शुभ और ना मिले तो ग्रह अशुभ। ऐसी एक मानसिकता बनी हुई है। ग्रह केवल उनके कारकत्वों के अनुसार कार्य करते हैं। शुभ अशुभ की व्याख्या उन पर लागू नहीं होती। वह तो मनुष्य ने अपनी सरलता के लिए बनाई है। राहु ग्रह यदि आपकी कुंडली में उचित राशि में उचित स्थान में विराजमान हो और उस पर उचित ग्रहों की दृष्टि हो तो भौतिक दृष्टि से या आज के आधुनिक काल में आपको जो चाहिए उस दृष्टि से राहु जैसा शुभ ग्रह दूसरा कोई नहीं है। उसमें देने का जो सामर्थ्य है वह किसी अन्य ग्रह में दिखाई नहीं देता है। वास्तव में राहु एक छेदन बिंदु है, उसे दानव का सील माना जाता है। ऐसे राहु का जन्म कैसे हुआ, यहाँ से भी हम राहु को समझने का प्रयास कर सकते हैं।
तो समुद्र मंथन में अमृत निकलने के बाद देव और दानव में अमृत के बंटवारे का विषय शुरू होता है। तब कहीं न कहीं दानव मान लेते हैं कि हमें अमृत प्राप्त हो नहीं सकता, ऐसे भ्रम में वे फंसते हैं। लेकिन सारे दानवों में अकेला राहु ऐसा होता है कि वह शांति से देवों की कतार में आकर बैठता है। भगवान विष्णु के किसी भी भ्रम का शिकार ना होने के कारण उसे सत्य का पता चलता है। उस सत्य को पहचानना भी एक बड़ा कर्तृत्व माना जाएगा। सत्य का पता चलने के बाद वह शांति से देवों की कतार में आकर अमृत प्राशन के लिए बैठ जाता है। अन्य सभी दानव तब भगवान विष्णु जी के भ्रम में फंसे हुए रहते हैं, लेकिन अकेला राहु उसमें नहीं फंसता। इस बात को उसका सामर्थ्य कहा जा सकता है। तो इस प्रकार राहु अमृत प्राशन करना शुरू करता है। इस बात का पता रवि और चंद्रमा को चलता है। वैसा वे विष्णु जी को सूचित करते हैं। इसके आगे की कथा आप सभी को निश्चित रूप से पता होगी, लेकिन इसके पीछे की राहु की भूमिका को यदि हम समझ ले तो हमारे ध्यान में आएगा कि कितनी भी विपरीत स्थिति में जो चाहिए उसे प्राप्त करने का सामर्थ्य राहु में है। आज के आधुनिक युग में सफलता प्राप्त करना, प्रतिष्ठा प्राप्त करना, पैसा प्राप्त करना, इसी एकमात्र उद्देश्य को लेकर लोग जीवन व्यतीत करते हैं। इन सभी चीज़ों को बल प्रदान करने वाला कोई ग्रह है तो वह राहु कहा जा सकता है। राहु के रहस्य को समझने के लिए आज के भाग में इतनी जानकारी पर्याप्त है। हम यही रुकते हैं। अगले भाग में हम राहु के रहस्यों पर अधिक विस्तार से वार्तालाप करेंगे। यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एवं शेयर करना ना भूलें, ताकि दूसरों तक भी यह जानकारी पहुंच पाए। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।